भारत चीन 1962 युद्ध के दोरान, लद्दाक के रेजांगला पास में 5000 चीनी सैनिकों ने भारतीय पोस्ट पर धावा बोल दिया। पोस्ट की रक्षा कर रहे थे मेजर शेतान सिंग और उनकी कुमाउं बटालियन। बटालियन में सिर्फ 120 सैनिक थे, साथ ही भीशन ठंड और कठिन इलाके का भी सामना कर रहे थे। लेकिन इन सब के बावजूद मेजर सिंग के नेत्रित्व में बटालियन आखिरी गोली तक लड़ता रहा है। लगभग 1300 चीनी सैनिक मारे गए और भारत ने 114 वीर सैनिकों को खो दिया और 6 को पकड़ लिया गया जो बाद में भाग निकले। मेजर सिंग उने 114 में एक थे। जब उनका ठंड से जमा हुआ शरीर पाया गया तो वे अभी भी हमला करने के लिए अपने हथियार पकड़े है। मेजर को उनकी अध्वितीय साहस और नेत्रित्व के लिए परम वीर चक्र से सम्मानित किया गया था।